साथियों, आजकल की भागदौड़ भरी ज़िंदगी में जाने अनजाने में हम खाने पीने में बहुत सी ऐसी चीज़ों का यूज़ करते हैं जिनमें से कुछ हमारे लिए हेल्दी तो कुछ हमारे लिए नुकसानदायक साबित होती हैं। क्या आप जानते हैं ये नुकसानदायक चीज़ें हमारे शरीर में धीमे जहर का कार्य करती हैं और कभी-कभी यही हमारी मौत का कारण भी बन सकती हैं। नमस्कार साथियों, मैं हूं आयुर्वेद एवं home remedy expert doctor S S Yadav और मैं आपके लिए समय समय पर ऐसे ही स्वास्थ्यवर्धक वीडियो कंटेंट लेकर आता रहता हूं ताकि आप अपने आप को हेल्दी और फिट रख सकें। और आपकी health को ध्यान में रखते हुए आज के वीडियो में भी मैं आपको पांच ऐसी चीज़ों की जानकारी देने वाला हूं जिनका लगातार प्रयोग आपके लिए धीमे जहर का कार्य करता है, जिनके सेवन से किसी भी तरह से आपको बचना चाहिए। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं इन पांच चीज़ों के बारे में विस्तार से। आपकी सेहत के लिए पहली नुकसानदेह चीज़ है लौकी का जूस, जो आपकी जान को जोखिम में डाल सकता है। सबको पता है लौकी का जूस सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है और इसीलिए बहुत से लोग इसका आनंद उठाते देखे गए हैं। लेकिन अगर आप लौकी का बासी जूस या कड़वी लौकी का जूस पीते हैं तो सावधान हो जाइए, यह आपके लिए बहुत ही परेशानी भरा हो सकता है। कड़वी लौकी में कुकरबिटासिन नाम का केमिकल पाया जाता है जो शरीर में पहुंचते ही पाँच मिनट में अपना असर दिखाने लगता है, जो ब्लड से किडनी और लीवर में आसानी से पहुंच जाता है, जो इन ऑर्गन्स के लिए खतरनाक हो सकता है। इसलिए आगे से जब कभी भी आप लौकी का जूस का सेवन करें तो अच्छी तरह से जांच लें कि लौकी कड़वी तो नहीं है, वरना आपकी जान भी जा सकती है। दूसरी नुकसानदेह चीज़ होती है जायफल, जो कि भारत के लगभग सभी घर की रसोइयों में मिलती है। इसे हम मसालों में या फिर घरेलू नुस्खों में प्रयोग करते हैं। जायफल में मायरिस्टिसिन नामक एक्टिव कंपाउंड होता है जो हमारे नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करता है। इसके अधिक सेवन से आलस, हार्ट बीट की प्रॉब्लम, नाक व आंखों से पानी आना, चक्कर आना, उल्टी या मितली जैसी परेशानियां हो सकती हैं। कई मामलों में मरीज अपने होश हवास खो बैठता है, इसलिए जायफल का अधिक मात्रा में सेवन कभी भी ना करें। तीसरी नुकसानदायक चीज़ होती है ग्रीन potato यानी कि हरा आलू, जिसके सेवन से आपको बचना चाहिए। आलू खरीदते समय आपने देखा होगा कुछ आलू पूरे हरे होते हैं तो कुछ का कुछ पार्ट ही हरा होता है। आलू का यह हरा रंग क्लोरोफिल नामक पिगमेंट के कारण होता है। इसके अलावा हरे आलू में सोलनेस नाम का एक न्यूरोटॉक्सिक होता है जो कि जहर का काम करता है।
हरे आलू का प्रयोग करने से सिर दर्द, आंख नाक से पानी, अंदरूनी रक्तस्राव, मितली या उल्टी होना, लकवे की शिकायत, कुछ केसों में कोमा में जाना या डेथ भी हो सकती है। इसलिए आगे से जब भी आप आलू की खरीदारी करें तो हरे रंग का आलू कभी नहीं लेना है, और अगर गलती से कुछ पार्ट हरा निकल आता है तो उसको काट कर अलग कर दें। चौथी नुकसानदायक चीज़ होती है अधपका राजमा, जिसमें लैक्टिन टॉक्सिक नामक पदार्थ पाया जाता है। अगर राजमा अच्छी तरह से पका लिया जाता है तो यह टॉक्सिक ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाता है, लेकिन अगर आप अधपका राजमा यूज करते हैं तो यह हमारे लिए बहुत ही नुकसानदायक होता है। इससे सिर दर्द, मितली, आँखों व नाक से पानी आना, पेट दर्द या उल्टी जैसी समस्याएं खड़ी हो सकती हैं, जो जानलेवा भी हो सकती हैं। इसलिए हमेशा पके हुए राजमा ही सेवन करें। पांचवी और आखिरी नुकसानदेह चीज़ होती है कड़वे बादाम। कई बार बाजार से बादाम लेते समय कुछ कड़वे बादाम भी मिक्स होकर आ जाते हैं। कड़वे बादामों में हाइड्रोजन साइनाइड नामक टॉक्सिक पाया जाता है, जिसकी थोड़ी सी मात्रा भी खतरनाक हो सकती है। कई बार सस्ते के चक्कर में बाजार में इन मिक्स्ड बादामों का प्रयोग जूस कॉर्नर व मिठाई वाली दुकानों पर देखने को मिलता है, इसलिए ऐसी जगहों की चीज़ें इस्तेमाल करने से बचें। घर में भी विभिन्न रेसिपीज़ में बादाम का प्रयोग करने से पहले जांच लें कभी यह कड़वा तो नहीं है, ताकि कड़वे बादाम के होने वाले नुकसानों से बचा जा सके। उम्मीद करता हूं आप इस जानकारी का पूरा फ़ायदा उठाने के साथ साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे ताकि दूसरे लोग भी जानकारी का फ़ायदा उठा सकें। वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का डाउट होने पर कमेंट करें। इसी तरह के स्वास्थ्यवर्धक वीडियो कंटेंट देखने के लिए व मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पुश करें व ऑल पर क्लिक करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह के किसी दूसरे स्वास्थ्यवर्धक वीडियो कंटेंट के साथ। तब तक खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय हिंद, जय भारत।